हमिरपूर की उपमंडाल भोरंच की सानवी पंचायत को डेपूटेशन पर मिले सचिव के तबादले को लेकर पंचायत प्रतिनीधी वग्रामिन उग्र हो गए हैं पंचायत में डेपूटेशन पर कारे कर रहे पंचायत सचिव के तबादला आदेशों के बाद स्थान ये पंचायत प्रतिनीधियों ने पंचायती राज विभाग की कारे परणाली पर आक्रोश जाहिर किया है शुकरवार को इस मामले को लेकर पंचायत प्रतिनीधियों वग्रामिनों ने एक संयूक्त बैठा कर पंचायती राजविभाग से सचव के तबादले को लेकर एक परस्ताओ भी पारित किया है पंचायत प्रतिनीधियों वो ग्रामिनों का कहना है कि उनकी पंचायत सानवी में सचिव रमेश चंद डेपूटेशन पर नियुक्त हैं लेकिन अब पंचायती राजविभाग्द उक्त सचिव से सानवी पंचायत का अतिरिक्त कारेभार छीन कर किसी और सचिव को देना चाहते हैं जिसका स्थानिय ग्रामिन विरोध करते हैं हुजवलह माचल के लिए हमेरपूर से विज़ठाकूर की रिपोर्ट अब पंचायत में अपनी सेवाई दे रहा हूं तो मैंने पंचायत में जो पीछे हमारे सेक्टरी थे उनको भी काम करते हुए देखा है और आज जो डेपूटेशन के ओपर हमें रमेश चंजी जो सेक्टरी के रूप में मिले उनको लगबग चार मीने से काम करते हुए देखा अपनी पंचायत में तो जो काम दस सालों से नहीं हुपाए वो आज तीन चार मीनों के अंदर हुए तो रमेश चंजी का जो काम करने का जो तरीका है वो अपने ड्यूटी के प्रती इतना लगाव रखते हैं और इकनी मांदारी रखते हैं कि वो सुबह नौ बज़े ड्यूटी के उपर आते हैं और साम को साथ बज़े भी जाते हैं यहां से और हर जानकारी की उपलब्द कराते हैं हर एक वार्ड मेंबर को सुमुही के तरुपर की हमारे पास कौन-कौन से फंड होते हैं इनको कैसे कैसे यूटिलाज किया जा सकता है नए काम कैसे डाले जा सकते हैं और जो काम आप करवाने में असमर्त होते हैं उनको कैसे करवाया जाए तो हर चीज़ के बारे में उन्हेंने जानकारिये दी हैं और आज पंचाइत शानवी पंचाइत को विकास के राह के उपर जो लेके गए हैं उसको देखते हुए आम उनकी सेवाँ से बहुत मतलब मतलब मालू आपकी खुश हैं और एप्रिशेट करते हैं उनको की ऐसे सेक्टरीज भी पंचाइतों में हैं जो की अपने तीन मिन्ने के काम में उनने हमारे दिलों में इतनी जगा बनाई इतनी मांदारी से काम किया कि आज जो जनता का जो अकरूश है कि स्रमेश्चन सेक्टरीज को यहां पर रेगूरल पोस्टिंग की जाए उनकी और यह जो डेपूटेशन जो उनको अलग से बगेटू पंचायत में दी इसको रोका जाए अन्य था फिर अगर टीम में अच्छे लोग नहीं होंगे तो बार्ड मेंबर जितना मर्जी अच्छा मणालो परदान मणालो अगर सेक्टरी नहीं होगा सेक्टरी मालक और सुचालक होता है पंचायत का सेक्टरी के द्वारा ही सब चीजे की जाती है तो मैं इतना ही कहूंगा कि सेक्टरी को हमारे सेक्टरी को रेगूलर पोस्टिंग की जाए सान भी पंचायत में धान्य बाद